Hello friends, welcome back to my channel. और आज का वीडियो हमारा बड़ा इंटरेस्टिंग सा है क्योंकि मैंने एक अपने घर के waste material से एक छोटा सा कॉर्नर बनाया है घर में, गार्डन में अपने। तो मैंने सोचा मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करूं कि मैंने कैसे कैसे कौन कौन से वेस्ट मटेरियल्स को ऐड करके और ये गार्डन छोटा सा स्पेस गार्डन में क्रिएट किया है। तो फ्रेंड्स, आप जैसे कि देख सकते हो ये मेरा आउल प्लांटर है। ये मैंने बॉटल जो होती कोल्ड ड्रिंक की उसको काट कर फ्रेंड्स इस तरीके से हाफ काट के और ये मैंने इसे आउल प्लांटर को बनाया एम सील यूज़ करके। तो पहले मैंने इसे येलो कलर का पेंट कर लिया था फ्रेंड्स, और उसके बाद मैंने ये आउल की जो आईज़ हैं और ये सब जो है ना, ये मैंने एम सील घर में पड़ी हुई थी, ख़राब हो रही थी, तो मैंने उसे यूज़ करके और ये आउल प्लांटर बना लिया। और इसमें आप जो आईज़ वगैरह इसकी देख रही है, मैंने बटन लगा लिए थे। तो घर में हम लोगों के अक्सर पड़े रहते हैं बटन्स वगैरह, यूज़ नहीं हो रहे होते हैं, तो मैंने उसे यूज़ करके और ये आउल की आईज़ बना दी थी। तो ये प्लांटर आपको कैसा लगा मुझे बताना ज़रूर। और ये वाला प्लांटर जो है ये आप देख सकते हैं जिसमें मैंने मनी प्लांट लगाया है। फ्रेंड्स, इसमें भी क्या हुआ था कि यहाँ पर एक मेरे घर में प्रोटीन का एक डब्बा पड़ा हुआ था और ये बिल्कुल भी यूज़ नहीं हो रहा था, तो मैंने इसमें ऐसे, इसमें तो कुछ भी नहीं किया, इसमें तो पेंट भी नहीं किया मैंने, और सिंपली जो है ये वाइट कलर का पेंट इसमें था ही पहले से, ऐसे किया हुआ था। और ये मैंने ना फैब्रिक कलर्स होते हैं तो वो पानी पड़ने पे वॉश नहीं होते, तो मैंने फैब्रिक कलर से ऐसे करके इसको पेंट कर दिया और उसमें फिर मैंने मनी प्लांट लगा दिया है। ये देखो आप। तो ये प्लांटर भी मैंने अपने waste material से बनाया है। और फ्रेंड्स, एक और प्लांटर है वो ये है। ये जो हम लोग आइसक्रीम खाते हैं, घर में आइसक्रीम आती है, तो उसका ये डब्बा था, तो उसको मैंने यूज़ करा और उसमें ये मैंने लगा दिए थे अपने पर्सलेन। तो ये देखो, ये भी अच्छे से चल गए हैं। अब इसमें और भी फ्लावरिंग होगी। अभी तो आज यहाँ पे 3 ही फ्लावर्स हैं, क्योंकि यहाँ पर फ्रेंड्स इलाहाबाद में, मैं इलाहाबाद से हूँ और इलाहाबाद में बहुत ज़्यादा बारिश हो रही थी, तो सारे जो फ्लावर्स वगैरह थे, जो बर्ड्स थे, वो सारे जो है बहुत ज़्यादा बारिश होने से झड़ गए थे। तो बिल्कुल इस तरीके से मैंने इसको देखो आप यहाँ पर पेंट कर दिया है। तो ये घर में जो हम लोगों के कलर्स आते हैं उसी में मैंने जो है ना ये टेराकोटा कलर मिक्स करके और एक्सटीरियर पेंट जो आते हैं तो उसको मैंने बना दिया। और फ्रेंड्स, ये वो इसमें मैंने ये येलो कलर का जो है देसी वाला जो वो होता है कैलेंडुला, उसका जो है ये प्लांट है, वडेलिया भी बोलते हैं इसे। तो ये आजकल बहुत यहाँ पे इलाहाबाद में बहुत ज़्यादा कॉमनली ये जो गवर्नमेंट जो रोड साइड पे लगा रहे हैं वो ये प्लांट है। तो फ्रेंड्स ये मेरा वो कूंडा है जो दही वगैरह हम लोग खाते हैं तो घर में आता है ये कूंडा। तो ये भी मेरे घर में थोड़ा ख़राब सा हो गया था, तो मैंने इसको भी टेराकोटा कलर से पेंट करके और इसमें वडेलिया लगा दिया है। तो आपको ये कैसा लगा मुझे ज़रूर कमेंट करके बताना। और फ्रेंड्स यहाँ पर भी आप देखो ये वाला जो प्लांटर है ये भी मैंने ऐसी बनाया है। मेरे घर में ऐसी ये मास्क जो हम लोग हेयर मास्क यूज़ करते हैं, कंडीशनर वगैरह, उसका डब्बा था, तो उसमें मैंने ये लगा दिया विंका। और ये वाला, ये देखो ये वाला जो पॉट था, ये जो हम लोग प्लांट्स वगैरह परचेज़ करते हैं तो उसके साथ जो पॉट देते हैं बहुत अच्छी क्वालिटी के तो होते नहीं है, तो वो भी ऐसे पड़ा था और ये टूटा फूटा हो रहा था, तो मैंने इसमें विंका लगा दिए। तो आपको कैसा लग रहा है ये सारा? मुझे तो बड़ा प्यारा लग रहा है अपना ये छोटा सा अरेंजमेंट, और आप मुझे बताना ज़रूर। और देखो फ्लावर्स कितने खुश हो रहे हैं, आज थोड़ा सा धूप निकली है, मौसम थोड़ा खुला है काफ़ी दिनों बाद। और एक और मैं आपको दिखाती हूँ, वो ये है, ये है पिगी प्लांटर। तो इसमें भी मैंने वैसे किया जैसे आउल वाले में किया, बस मैंने यहाँ पर इसके जो कान बनाए हैं, ये देखो आप, ये छोटे से जो क्यूट से कान बना दिए, वो भी मैंने बॉटल पे ऐसे ड्रॉ कर लिया था, फिर मैंने उसको कट कर लिया इसी शेप में। और ये भी वही बटन से मैंने इसकी आईज़ बना दी है। और ये जो बॉटल का ढक्कन होता है कोक का, उससे मैंने इसकी ये नोज़ बना दी है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से मैंने बनाया और इसमें मैंने लगाया है बेबी सनरोज़। तो अभी अभी क्योंकि मैंने लगाया ही है तो अभी अच्छे से ग्रो नहीं किया है, अभी कटिंग ही लगाई है, तो होपफुली बरसात का मौसम है ये जल्दी ग्रो कर जाएगा। और ऊपर भी फ्रेंड्स मैंने इस तरीके से देखो आप लगा रखा है, ये सब बॉटल्स को कट करके, छोटी छोटी बॉटल्स होती हैं घर में कोल्ड ड्रिंक वाली, यहाँ वहाँ पड़ी रहती हैं तो बेकार हो रही होती हैं, तो मैंने ये इस तरीके से इसमें ये कॉक्स कोम लगा दिए हैं, विंका लगा दिए हैं, जो भी मतलब बहुत ढेर सारी क्वांटिटी में हम लोग के गार्डन में उग जाते हैं प्लांट्स, जैसे कॉक्स कोम वगैरह है, अपने सीड जो है फैलाते रहते हैं, तो मैंने सबको कलेक्ट करके और इस तरीके से यहाँ पर लगा दिया है। और फ्रेंड्स ये मेरा एक छोटा सा मैंने एक्सपेरिमेंट किया था। मैंने यहाँ पर जो है ये देखो आप, सीमेंट का एक छोटा सा प्लांटर है, तो ये मेरा यही प्लास्टिक वाले पॉट जो थे, तो मैंने उसको में जो है सीमेंट को डाल के और ये वाला प्लांटर बनाया है। ऑल्दो ये मेरे हिसाब से बहुत अच्छा टर्न आउट नहीं हुआ है, बट मुझे अच्छा लगता है, तो मैंने इसको। और सबसे इम्पोर्टेंट फ्रेंड्स ये जो पार्ट है जिस पे मैंने इसे रखा है, ये मेरे यहाँ हम लोगों के घरों में आपको अगर आप लोगों के यहाँ भी ऐसा हुआ हो कि मीटर जो लगते थे पहले तो वो लकड़ी के डब्बे में लगते थे, जो बिजली वाले मीटर होते हैं। तो फ्रेंड्स ये वही डिब्बा है। तो यहाँ पर देखो इसमें कट भी बना हुआ, तो मैंने इसको ना पेंट कर दिया, ब्लू कलर का पेंट करा और नीचे मैंने इसके जो पाए होते हैं बनाने के लिए वो कोल्ड ड्रिंक के बॉटल्स जो होती हैं उन्हें कट करके 4 बॉटल्स को मैंने कट करके और इसके नीचे नीचे लगा के इसके पाए बना दिए। तो इस तरीके से मैंने इसको क्रिएट कर लिया। तो फ्रेंड्स आपको मेरा ये छोटा सा कॉर्नर, यहाँ पर भी देखो मैंने ये लगा दिए हैं लेंटाना, ये देखो, तो अब ये भी फ्लावरिंग कर रहे हैं। तो आपको मेरा ये छोटा सा कॉर्नर कैसा लगा तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, और अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो please please consider subscribing my channel, because मैं गार्डनिंग से रिलेटेड ऐसे वीडियोस बनाती रहती हूँ। Okay friends, take care of you and your plants. Happy gardening, bye.